नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। समाज की ऐसी पाँच महिलाएँ जिनके बेमिसाल हौसले ने दिलाई अलग पहचान। हौसलों को पंख मिल जाए तो कोई पीछा नहीं कर सकता। अपने देश की नारियों ने हमेशा से दुनिया में अलग पहचान बनाई है। अब तो महिलाएँ हर क्षेत्र में आगे बढ़कर टक्कर दे रही हैं। शायद ही कोई ऐसा क्षेत्र बचा हो जिसमें उन्होंने समाज को चुनौती ना दी हो। महिला दिवस के मौके पर ऐसी बेमिसाल महिलाओं का जिक्र लाजमी है और ज़रूरी भी। हौसला, जज्बा, जुनून लिंग भेद को भी मात दे देता है। तभी तो देश की अनेक महिलाएँ अपने क्षेत्र में पुरुषों से भी बीस साबित हुई है। किसी के जुनून ने उसे लेखक बना दिया तो कोई अपने जज्बे में जंगल की दुनिया में रम गई। तो प्रस्तुत है ऐसी ही पाँच महिलाओं की अद्भुत कहानियाँ। रुपये उधार लेकर फैलाई स्वाद की खुशबू। दोस्तों, नीलजा बांगमो उस संघर्षशील महिला का नाम है जिसने दुर्गम पहाड़ी गाँव में जन्म लेने के बाद भी अपनी अलग पहचान बनाई। उनका जन्म अलची गाँव में हुआ, जो लद्दाख की राजधानी लेह से लगभग 70 किलोमीटर नीचे सिंधु नदी के तट पर स्थित है। ऐसे दुर्गम स्थान से ज़्यादा दुश्वार हालात नीलजा के जीवन में तब आए जब उन्होंने अपने पिता को खो दिया। तंगहाली की वजह से कॉलेज की पढ़ाई बीच में ही छूट गई। नीलजा को बचपन से विभिन्न प्रकार के व्यंजन पकाने का शौक था। उन्होंने शौक को ही कैरियर बनाने की ठान ली और अलची किचन नाम से लद्दाखी रेस्टोरेंट की शुरुआत की। फिर अलची किचन के खास मेन्यू पर कसरत की और ऐसे लद्दाखी व्यंजनों को खोजा जो लुप्त हो चुके थे। आज इस किचन की फर्मेंटेड ब्रेड खमीर और तासी तागे चाय सबसे ज़्यादा पसंद की जाती है। छोटी सी उम्र में किए बड़े काम। जिस उम्र में बच्चे बेपरवाह होकर ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाते हैं, उस उम्र में रजिया सुल्तान ने देश और अपने गाँव का नाम रोशन कर दिया। मेरठ के गाँव नंगला कुंभा में जन्मी रजिया बचपन से फुटबॉल सिलने का काम करती थी। उसके बाद वह पढ़ाई करती। तभी उनके मन में विचार आया कि जो बच्चे दिन भर बाल मजदूरी करते हैं, वो वे तो कभी पढ़ाई कर ही नहीं पाते। वह बचपन बचाओ आंदोलन के साथ जुड़ गई। इस आंदोलन के कैंपेन के तहत उन्हें गाँव का बाल प्रधान चुना गया। जब वह छठी कक्षा में थी तो उन्होंने बाल मजदूरी में लगे बच्चों को स्कूल जाने के लिए प्रेरित करना शुरू किया। छोटी सी उम्र में बड़े कार्यों को देखते हुए संयुक्त राष्ट्र संघ ने उनको मलाला अवार्ड से सम्मानित किया। 21 साल की रजिया मदर टेरेसा को आदर्श मानती है। अपने सपने के बारे में दो टूक कहती है, मैं बाल मजदूरी खत्म करना चाहती हूँ, न केवल मेरे गाँव में बल्कि पूरे देश से।
भूकंप सुनामी को बनाया ज़िंदगी का मकसद। दोस्तों, भूकंप या सुनामी दोनों ही तबाही के मंजर दिखाते हैं। इनका नाम ही है, हमें खौफ से भर देता है। लेकिन भारतीय विज्ञान संस्थान बंगलुरु में प्रोफेसर कुशल राजेंद्रन ने भूकंप और सुनामी को ही अपनी ज़िंदगी का मकसद बना लिया। दक्षिण भारतीय परिवार में जन्मी कुशल पढ़ाई के लिए पहले तिरुवनंतपुरम से केरल और फिर आईआईटी रुड़की गई। जियोफिजिक्स में मास्टर्स के दौरान वह छह छात्रों में एकमात्र छात्रा थी। भारतीय विज्ञान संस्थान में उन्होंने बतौर एसोसिएट प्रोफेसर प्रवेश किया। वहाँ उनकी मुलाकात प्रसिद्ध भूविज्ञानी सीपी राजेंद्रन से हुई। बाद में दोनों ने विवाह कर लिया। दक्षिण भारत के कावेरीपट्टनम शहर में सुनामी आई तो कुशल और उनके पति ने रिसर्च शुरू की। साल 2004 में मिट्टी के अवशेष से उन्होंने साबित किया कि 1000 साल पहले भी उस स्थान पर ऐसी ही सुनामी आई थी। कुशल को national award for women scientist से भी सम्मानित किया जा चुका है। जुनून ने बनाया वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर। दोस्तों, राधिका रामास्वामी को फोटोग्राफी और यात्राओं का शौक तो बचपन से ही था, लेकिन कैमरे से प्यार ग्यारहवीं कक्षा में पढ़ने के दौरान तब हुआ जब अंकल ने उन्हें एसएलआर कैमरा भेंट किया। कैमरा पाते ही राधिका का शौक जुनून में बदल गया। तमिलनाडु के थेनी शहर में जन्मी राधिका 2004 में जब परिवार के साथ घूमने भरतपुर नेशनल पार्क गई तो उन्हें प्रकृति से प्यार हो गया। दिल्ली लौटी तो रोजाना लगभग दो घंटे दिल्ली के ओखला बर्ड सेंचुरी में बिताने लगी। उन्हें वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करते 25 साल गुजर चुके हैं। वैसे वह सभी नेशनल पार्कों के अलावा केन्या और तंजानिया की यात्राएँ भी कर चुकी है। राधिका बताती है, हमें आई लेवल फोटोग्राफी करनी होती है। गर्मी के मौसम में जानवर सुबह पानी की तलाश में निकलते हैं, तब हम वन कर्मचारियों के साथ जंगल में वाटर बॉडीज पर जाते हैं। राधिका रामासामी को देश की पहली प्रोफेशनल वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर होने का गौरव हासिल है। कंप्यूटर इंजीनियर से बन गई लेखक। दोस्तों, यह पढ़ने की ललक ही थी कि रूपा पाई कंप्यूटर इंजीनियर से बच्चों की लेखक बन गई। कर्नाटक के बेंगलुरु में जन्मी रूपा किशोरावस्था में बच्चों की अंग्रेजी पत्रिका टारगेट पढ़ती थी। तभी उनके मन में सवाल कौन था कि क्या सिर्फ अमेरिकी बच्चे ही आनंद से भरपूर जीवन जीते हैं। तब उन्होंने भारतीय बच्चों के लिए कहानियाँ लिखना शुरू कर दिया। तभी उनको बच्चों के लिए विज्ञान और कल्पनाओं पर आधारित कहानियों की किताब तारा नॉट्स लिखने का प्रस्ताव मिला। यह आठ पुस्तकों की श्रृंखला है जिसे पुरस्कार तक मिल चुका है। प्रकाशक वत्सला कौल बनर्जी ने जब उन्हें बच्चों के लिए गीता लिखने को कहा तो रूपा उन्हें टालती रही। वजह यह थी कि उन्होंने खुद भी कभी गीता नहीं पढ़ी थी, तो बच्चों के लिए उसे आसान कैसे बनाती। तब उन्होंने गीता खरीदी और उसके हर अध्याय को समझा। 48 वर्ष की रूपा पाई ने हाल ही में बच्चों के लिए बेहद सरल और रोचक तरीके से the Vedas and Upanishad for childrens लिखी है।
तो दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।